Hello students, welcome back in HORT 111 Fundamentals of Horticulture Lecture 6 Propagating Structures। जैसा कि अपने पिछले लेक्चर में देखा था nursery raising and its importance, उसमें अपने नर्सरी के बारे में पढ़ा था कि नर्सरी होती क्या है। इस टॉपिक में अपने देखेंगे कि उसके अंदर जो कंपोनेंट्स थे उसमें कुछ कंपोनेंट्स और भी यूज़ किए जाते हैं नर्सरी के अंदर ही प्रोपोगेशन के लिए, ठीक है, वो अपने इस टॉपिक के अंदर कवर करेंगे। Many structures are useful in nursery which are used to aid in propagation by providing proper environmental conditions to the cutting, seed, etc. of the plants so that germination is quick and the plants are healthy. बहुत सी स्ट्रक्चर्स जो नर्सरी के अंदर यूज की जाती हैं, ठीक है, जो कि प्रवर्धन के अंदर जैसे अपने मल्टीप्लिकेशन करते हैं पौधों का, ठीक है, तो उस समय जो फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस होती हैं, जो पौधे को वातावरणीय दशाएं चाहिए होती हैं, वो देकर जो कटिंग है, बीज है, उनके जर्मिनेशन को बढ़ाया जा सके, उनके जर्मिनेशन जो अंकुरण होता है उनको बढ़ाया जा सके और हेल्दी प्लांट प्राप्त किए जा सकें, इनको यूज किया जाता है, ठीक है। These structures are as follow. कुछ स्ट्रक्चर्स हैं जैसे green house है, shadhouse है, Hot beds है, कोल्ड फ्रेम्स है। इसमें से कुछ स्ट्रक्चर्स को आप जनरली जानते होंगे, सुना तो होगा नाम, पर मुझे लगता है कई ज़्यादा कन्फ्यूजन में ज़्यादा होंगे कि green house क्या होता है। फिर भी मैं आपको आगे कन्फ्यूजन बताऊंगा कि है होता क्या है आपको। green house, shadhouse आपने सुने हुए हैं, ज़्यादातर नर्सरीज के अंदर देखने को मिल जाएगा। हॉट बेड और Cold Frame बहुत ही कम और रेयर केस में आपको नर्सरी के अंदर मिलेंगे, ठीक है। तो देखते हैं होते क्या हैं। पहले है green house. जो green house है, वैसे तो आपको पिक्चर देख के ही समझ में आ गया होगा कि green house होता क्या है, ठीक है। green house क्या है, आ, इसका नाम green house ही क्यों है, अब ये ग्रीन कलर का क्यों नहीं है, green house है तो बहुत से क्वेश्चन है ना। तो green house से मतलब ग्रीन कलर से नहीं है, green house green house effect पे काम करता है। जैसे आपने पढ़ा कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, एनवायर गर्म हो रहा है, जो टेम्परेचर है वो राइज हो रहा है, ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि तापमान बढ़ने के कारण अपना जो ग्लेशियर है वो पिघल रहे हैं, सेम कंडीशन है। तो इस green house के अंदर भी उसी प्रिंसिपल को यूज किया जाता है, green house इफेक्ट को। कैसे, इसके अंदर जो कवरिंग होती है वो प्लास्टिक या ग्लास की यूज़ की जाती है, या फाइबर ग्लास की यूज़ की जाती है, प्लास्टिक पॉलीथीन शीट, ठीक है, उसकी यूज़ की जाती है। तो ये क्या करती है, जैसे ही सूर्य की किरणें सीधी इसके अंदर जाती हैं तो वहाँ से हीट पैदा होती है, वो हीट ये अंदर ही स्टोर कर लेता है, उसे वापस एनवायरनमेंट में जाने नहीं देता, सेम प्रिंसिपल होता है green house इफेक्ट बाहर वाला जो है कि जो पृथ्वी के ऊपर किरणें पड़ती हैं सूरज की, उसको जो अपना एनवायरनमेंट है, जहाँ वातावरण है, जहाँ ये कह लो कि जो अपनी ओजोन परत है वो वापस बाहर नहीं जाने देती, जिसके कारण अंदर का तापमान राइज होता जा रहा है। सेम कंडीशन इसमें होती है, ये उस टेम्परेचर को बाहर नहीं जाने देता। और ज़्यादातर इनका यूज़ जो ठंडे क्षेत्र हैं उनके अंदर इनका किया जाता था, जैसे यूरोपियन कंट्रीज़, इंग्लैंड है, ऐसे देशों के अंदर इनका यूज़ पहले से ही किया जाता आ रहा है। जैसे ग्लास हाउस है और green house है, वहाँ पे वो अपनी सब्जी उगाने के लिए, घर के लिए यूज़ करने के लिए इनका यूज़ करते थे, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर बर्फ़ रहती है, तो वहाँ पे तापमान बढ़ाने की ज़रूरत होती है कि भाई थोड़ी बहुत भी धूप पड़े तो बाहर से अंदर का तापमान इसका ज़्यादा होता है। green house के अंदर का तापमान बाहर की तुलना में कुछ डिग्री ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसमें यूज़ क्या करते हैं आप अपने इसके देखते हैं होता क्या है ये। Such structures provide sufficient heat for seeds, और ऐसी स्ट्रक्चर्स होती हैं वो पर्याप्त गर्मी देती है जो सीड्स होते हैं, बीज होते हैं जहाँ आप कलमें लगाते हो उनके लिए। Glass is use less due to being expensive, but due to the glass being durable the green house last longer, while the plastic sheets are more prevalent due to being cheaper. The structure is made of metal or wood, which is covered with glass or polythene. चलो मैं एक सिंपल सिंपल भाषा में बताता हूँ कि अगर इसे ग्लास से बनाया जाता, कांच का यूज करके बनाते, तो ये ज़्यादा कॉस्टली होता, मतलब बहुत ज़्यादा अपने पैसे लगते। तो ज़्यादातर ऐसी स्ट्रक्चर्स बहुत ही कम जहाँ लेबोरेटरी जहाँ पे होती हैं, जहाँ पे हाई टेक प्रोडक्शन होता है, जैसे माइक्रो प्रोपोगेशन से प्लांट तैयार किए जाते हैं, उनकी हार्डनिंग करने के लिए ऐसे जो पोल green house होते हैं उनका यूज़ उनके लिए बनाए जाते हैं, ग्लास हाउस ज़्यादातर, ठीक है। या फिर बहुत ही बड़ी नर्सरी है जहाँ पे बहुत ही कॉस्टली पौधों को तैयार करना होता है, उनके लिए ग्लास हाउस तैयार किए जाते हैं लेबोरेटरी कंडीशन के लिए, जिसमें एसी भी लगे रहते हैं, फैन पैड सिस्टम भी होता है, बहुत से सिस्टम्स लगे रहते हैं वह उसके तापमान को कम करने के लिए। और ज़्यादातर जो नर्सरीज होती हैं, ठीक है, जहाँ पे कमर्शियल कल्टीवेशन की जाती है फूलों की, ग्लेडियोलस है, सॉरी ग्लेडियोलस नहीं, जरबेरा है, गुलाब की कुछ किस्में हैं, इसके अलावा टमाटर है, टोमेटो की कुछ किस्में हैं जो इनडिटर्मिनेट इनडिटर्मिनेट टाइप होती हैं, या फिर कुकुम्बर, खीरा है, इसकी कल्टीवेशन ऐसे पॉली हाउस के अंदर की जाती है। जो फर्स्ट पिक्चर में आपको शो हो रहा है वो पॉली हाउस है, सेकंड में शो हो रहा है वो ग्लास हाउस है, कांच है, ठीक है, कांच का बना हुआ है। तो है दोनों ही green house.
ठीक है, सेम प्रिंसिपल पे काम करते हैं, बस पैसे जित अगर ज़्यादा लगाए हैं तो वो ग्लास हाउस बना रहा है और ये ड्यूरेबल होता है क्योंकि इसमें कांच लगा हुआ है और ये जल्दी ख़राब नहीं होता। जो प्लास्टिक होती है कुछ टाइम बाद गल, सूरज की रोशनी के कारण, धूप के कारण ये गल जाती है और लंबे टाइम तक नहीं चलती, मतलब चार पाँच साल तक चलती है, उसके बाद फिर चेंज करवानी पड़ती है। ठीक है, स्ट्रक्चर सेम ही रहती है, काम सेम ही रहता है इनका। ठीक है, तो नेक्स्ट है it has a system of controlling the temperature and maintaining air circulation. To reduce the temperature, fan and pads, nets on the roof, fogger etcetera are installed. इन जो green house होते हैं इनके अंदर तापमान को कंट्रोल करने के लिए, जो टेम्परेचर होता है उसको कंट्रोल करने के लिए बहुत सी सुविधाएं होती हैं। ठीक है, वैसे तो जो green house है वो बनाया तो ताप को स्टोर करने के लिए ही जाता है, ठंडे क्षेत्रों के लिए यूज़ किया जाता था, पर आजकल जो इसके अंदर तापमान को कंट्रोल करने के कुछ इक्विपमेंट भी यूज़ किए जाते हैं, लगाए जाते हैं, जिससे कि तापमान को नियंत्रित किया जा सके, जितना चाहिए उतना रहे। ठीक है, तो इसके अंदर फ़ैन पैड सिस्टम यूज़ किया जाता है। फ़ैन पैड, यहाँ आपको रेड कलर के फ़ैन दिखाई दे रहे होंगे कुछ, ठीक है, दो, और ये दो यहाँ पे पैड दिखाई दे रहे होंगे। पैड कुछ ऐसे दिखाई होते हैं, ये दिखने में ऐसे होते हैं जैसे कूलर के अंदर आजकल लेटेस्ट कूलर आते हैं ना नए नए, उनके अंदर लगे रहते हैं, सेम पैड वो लगे हुए होते हैं और इनके ऊपर पानी बहता रहता है, गीले रहते हैं जैसे कूलर के अंदर रहते हैं। और एक साइड इसके फैन लगे हुए होते हैं, एग्जैक्ट फैन लगे हुए होते हैं। एग्जैक्ट फैन मतलब जो हवा, अंदर की हवा को बाहर फेंकते हैं, green house के अंदर की हवा बाहर फेंकने वाले पंखे लगे रहते हैं, बड़े बड़े, बहुत बड़े बड़े होते हैं, कूलर से तो बहुत बड़े होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं, ये जो अंदर यहाँ ये गीले रहते हैं पैड, ठीक है, अंदर की हवा को खींचते हैं इन पैड के अंदर से, बाहर की हवा अंदर आती रहती है पैड के थ्रू, और अंदर की जो हवा, गर्म हवा होती है वो बाहर फेंकते रहते हैं ये फैन। ठीक है, मतलब इस जगह से ये हवा, बाहर की हवा को अंदर की साइड खींचते हुए बाहर फेंकेंगे, जिसके कारण अंदर का तापमान कम रहता है, कम हो जाता है। ठीक, ये फैन पैड सिस्टम होता है। ज़्यादातर जो बहुत ही एडवांस green house होते हैं उनके अंदर ज़्यादातर ये यूज़ किया जाता है, बहुत बड़े बड़े होते हैं जो। सेकंड उसमें सिस्टम यूज़ किया जाता है फोगर सिस्टम। फोगर ऊपर फुवारे लगे रहते हैं छत के साथ में, जो उनकी छत होती है वहाँ पे फोगर लगे रहते हैं। जैसे ही तापमान ज़्यादा हुआ ये फोगर ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाते हैं, चलने लग जाते हैं, जिसके कारण अंदर का तापमान कम हो जाता है। फोगर से मतलब हल्की हल्की बूंदों में जैसे फुवारा चलता है ना, सेम बिल्कुल बारीक बूंदों के रूप में, वाष्प के रूप में पानी फेंकते हैं। ठीक है, और कुछ के अंदर नेट्स लगी रहती हैं, जो थोड़े कम पैसे लगाता है वहाँ पे फोगर की जगह वो नेट लगा लेता है ऊपर, ठीक है। ग्रीन नेट होता है या फिर ब्राउन से कलर, ग्रे से कलर का होता है। ये नेट छत के ऊपर लगाए जाते हैं, ये फोल्ड होने वाले होते हैं। जैसे ही आपको लगा कि अंदर का तापमान ज़्यादा हो गया तो इनको फैला दिया जाता है, एक साइड से इनका हैंडल लगा हुआ रहता है, ठीक है। और अगर जैसे ही लगता है कि तापमान अब अंदर का कम है तो इनको फोल्ड कर दिया जाता है, इकट्ठे कर दिया जाता है एक साइड, और छत पूरी खुली रहती है ऊपर से। खुली से मतलब कि वैसे तो पॉलीथीन से तो कवर रहती है, पर ऊपर से सीधी लाइट पड़ने लग जाती है पौधों के ऊपर, तब तापमान राइज होने लग जाता है, ठीक है। ये सिस्टम यूज़ किया जाता है, मतलब ऊपर से छाया कर देते हैं जिससे पौधों का तापमान कम हो जाता है अंदर का, ठीक है। ये तीन सिस्टम इसमें यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट है, but some low cost green house also have a net to some height inside the polythene sheets. चलो मैं वैसे ही बता देता हूँ इसमें होता क्या है। कुछ जो कम बजट वाले green house होते हैं उनके अंदर क्या करते हैं, वो इस जगह पे, ठीक है, पिक्चर में शो हो रहा होगा, इस जगह पे यहाँ भी है, ठीक है, यहाँ पे एक नेट लगा देते हैं कि अंदर जैसे ही तापमान अंदर का राइज हुआ, ज़्यादा हुआ, ये नेट के ऊपर से पॉलीथीन को हटा देते हैं। वैसे तो नेट अंदर की साइड है, ऊपर पॉलीथीन है, और जैसे ही तापमान बढ़ा पॉलीथीन को कवर कर दिया, वापस उठा दिया, सॉरी पॉलीथीन को उठा दिया, जिससे कि बाहर की हवा अंदर की हवा, मतलब हवा अंदर से बाहर बहने लग जाएगी नेट के थ्रू, जाली से होती हुई, ठीक है, अंदर का तापमान कम हो जाएगा। क्योंकि ये वैसे तो green house है, पॉलीथीन है, तो ये तापमान को अंदर राइज करने के लिए ही यूज़ किए जाते हैं। तापमान तो अंदर का राइज होगा ही होगा। वैसे भी अगर green house का अंदर का तापमान देखा जाए तो तीन चार डिग्री पाँच डिग्री तक ज़्यादा होता है बाहर की तुलना में, तो उसको कंट्रोल करने के लिए ये ज़्यादातर जो कूल वाले सिस्टम होते हैं, कूलिंग सिस्टम्स होते हैं, ये यूज़ किए जाते हैं। बाहर से टेम्परेचर हमेशा green house का ज़्यादा होता है, ठीक है। और हाँ, इनके साइज़ कुछ ये कह लो कि इनकी शेप अलग अलग क्षेत्र के लिए अलग अलग होती है। कई जगहों पे आंधी आती है, कई जगहों पे बिल्कुल प्लेन एरियाज़ होते हैं, कई पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, तो इनकी शेप उनके हिसाब से बदलती रहती हैं। गैम्बल है, गोथिक है, मतलब बहुत सी शेप होती है, मतलब ऊपर से जो स्ट्रक्चर दिखाई देती है कैसा बना हुआ है, जैसे इसके ऊपर आपको दिखाई दे रही है ये वाली, ये चीज़ ऐसे भी होते हैं, ये फ्लैट भी होते हैं ऊपर से, और भी कई तरीक़ों से बने हुए रहते हैं। यहाँ फ्लैट से होने से ये फ्लैट नहीं है, राउंड नहीं है, यहाँ पे जगह दी हुई है जो अंदर की एयर होती है वो बाहर निकल सके, यहाँ जगह होती है, जाली लगी हुई रहती है ऊपर भी, ठीक है। तो मतलब अलग अलग शेप उसके हिसाब से होते हैं, अपने इतना ज़्यादा डीपली जाना नहीं है, इसलिए बस ये याद रखना कि होते कैसे हैं। एक और चीज़ कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका जो तापमान होता है कैसे कंट्रोल होता है। इसमें थर्मोस्टेट लगा हुआ रहता है, जैसे ही तापमान राइज होता है थर्मोस्टेट तापमान को कम करने के लिए जो फोगर लगे हुए होते हैं या फिर जो फैन पैड सिस्टम होता है उनको अपने आप ही चालू कर देता है, ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, थर्मोस्टेट कंट्रोल करता है उस चीज़ को, ठीक है, थर्मोस्टेट। नेक्स्ट है shadhouse और lathhouse, जिसे ज़्यादातर लोग green house के नाम से सोचते होंगे कि ये green house है, जिसको मैं पहले सोच बताना चाहता था कि green house आप इसको बोल रहे हो, सोच रहे होगे कि ये green house है। ये green house नहीं, ये lathhouse होते हैं या shadhouse कहते हैं, green house नहीं होते। green house पॉली हाउस जो होते हैं उनको green house कहते हैं, या ग्लास हाउस को green house कहते हैं। ये lathhouse होते हैं या shadhouse होते हैं, ज़्यादातर नर्सरी के अंदर आपको मिल जाएंगे। इनके अंदर जो नाजुक पौधे होते हैं, डेलिकेट प्लांट, नर्सरी प्लांट्स होते हैं, या फिर गमले के अंदर पौधे लगे हुए रहते हैं, इंडोर प्लांट्स, या कुछ और भी बहुत सी नर्सरी वाले पौधे होते हैं, उनको इस shadhouse के अंदर रखा जाता है कि वो सीधे डायरेक्ट जो लाइट पड़ती है सूरज की उससे झुलसे नहीं, और इसके अंदर तापमान कम रहता है हमेशा, और यहाँ पे नमी भी बनी रहती है इन green house या कह लो कि इन नेट हाउस के अंदर या lathhouse के अंदर, ठीक है। लेथ से मतलब होता है कपड़ा, और हाउस उससे बना हुआ कप, कपड़े से बना हुआ, शेड से मतलब छाया, छाया वाला घर, दोनों चीज़ ही कह सकते हो इस चीज़ को। और इसकी जो स्ट्रक्चर बनाई जाती है, अगर कहाँ यहाँ पे भी आपको छोटी नर्सरी दिखाई देगी, वहाँ पे भी इसके जो शेड लगे हुए रहेंगे, वहाँ पे जहाँ तो बैम्बू वाले पोल लगे हुए रहेंगे सिंपल, उसको ऊपर से कवर कर दिया होगा, जहाँ पर जीआई पाइप यूज की जाती हैं इसको बनाने के लिए, अंदर मटेरियल लोहे का, ठीक है। <clears throat> और ऊपर से कवर करने के लिए एग्रोनेट्स, जो ऊपर वाली कवरिंग है इसको एग्रोनेट्स बोलते हैं। ये वुवन प्लास्टिक के बने हुए रहते हैं और अलग-अलग डेंसिटी के आते हैं। डेंसिटी मतलब जो इनका घनत्व रहता है, जहाँ ये कह लो कि इसके अंदर जो छेद बने हुए रहते हैं हवा लगने के लिए, क्रॉस होने के लिए, उनकी डेंसिटी होती है। जितनी ज़्यादा डेंसिटी होगी उतनी ज़्यादा अंदर की छाया बनी रहेगी, उतनी ज़्यादा छाया देंगे वो, ठीक है, उतनी ज़्यादा कम धूप आएगी उसके अंदर जितनी ज़्यादा डेंसिटी का होगा। तो इसमें ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट से जो ऊपर वाले होते हैं, सेवेंटी फाइव है, नाइन्टी परसेंट है, वो ज़्यादातर जो एग्रोनेट्स होते हैं वो यूज किए जाते हैं। ये अलग-अलग कलर के भी आते हैं, आपको कभी-कभी ये ब्लैक कलर में भी मिल जाएगा एग्रोनेट, ये हो सकता है आपको ब्लू से कलर में भी मिल जाए, ग्रीन वाला तो आपने जनरली देखा ही होगा, ठीक है। मतलब इनके कलर अलग-अलग हो सकते हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, मैटर नहीं करता। ज़्यादातर इसका काम एक ही है, छाया देना पौधों को। जो भी पौधे डेलिकेटेड होते हैं, जहाँ बहुत ही नाजुक पौधे होते हैं, जो इंडोर प्लांट्स होते हैं, जैसे डाइफनबेकिया है, ड्रेसिना है, और भी मनी प्लांट है, ऐसे पौधों को आप सीधा धूप में नहीं रख सकते, ठीक है। और अगर धूप में रखेंगे तो इनकी पानी की डिमांड ज़्यादा होगी। इस चीज़ को कम करने के लिए shadhouse बनाए जाते हैं नर्सरी के अंदर, जहाँ पे पौधों को मतलब ताज़ा ताज़ा रखा जा सके। जैसे अपने चाहें तो अपने को ज़्यादा प्रभावित कर सकें पौधे की, भाई ताज़े ताज़े पौधे पड़े हुए हैं, अच्छे अच्छे दिखाई दे रहे हैं, वो चीज़। इसके लिए ज़्यादातर shadhouse बनाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है Hot beds, ठीक है। Hot bed are made of wood. जो हॉट बेड होती है उसे लकड़ी से बनाया जाता है। Red wood is use to make it, और लाल लकड़ी होती है उसका यूज किया जाता है इसे बनाने के लिए। ए, इसके लिए एक वुड का फ्रेम बना लिया जाता है, लकड़ी का ही फ्रेम बना लिया जाता है, जिसे तारों से बुनकर जाल की तरह बना लिया जाता है, ठीक है। The size of the structure is 0.9 into 1.8 square metre. जो इसका लंबाई चौड़ाई होती है वो इतनी रखी जाती है, ठीक है। Hot bed help plants grow roots in their early stage and in cuttings. जो पौधे की शुरुआती अवस्था होती है उस समय उनकी जड़ें निकालने के लिए, ठीक है, और पौधों की जो पहली शुरुआती अवस्था होती है तब पौधों को इसके अंदर लगाया जाता है, ठीक है, कि भाई उनकी जड़ें आसानी से निकल सकें। In hot bed soil और any rooting media is heated from below. इसके अंदर जो रूटिंग मीडिया होता है, जहाँ कोई मिट्टी डाली जाती है, उसे नीचे से गर्म किया जाता है। मतलब ऐसी स्ट्रक्चर बनाई जाती है कि भाई नीचे से हीट पैदा होती है, जिसके कारण जो रूटिंग मीडिया ऊपर डाला हुआ है वो गर्म रहता है, और उसके कारण उसमें जो जर्मिनेशन है बीज का, या कटिंग डाल लगी हुई है तो उसकी जड़ें निकलने वाला काम है वो आसानी से हो सके, ठीक है, जहाँ पे कम तापमान रहता है उन क्षेत्रों के अंदर। तो इसके अंदर चलो मैं सिंपली बताता हूँ, इसका जो तापमान होता है इसमें भी तापमान को कंट्रोल करने के लिए थर्मोस्टेट लगा रहता है। जो मिट्टी का तापमान रहता है, जहाँ सोइल जो डाली जाती है उसका तापमान कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अगर हाई फाई है तो उसके अंदर थर्मोस्टेट लगा रहता है। तो इसमें जहाँ तो यूज़ करने वाले हैं जैसे हॉट केबल, अब मैं आपको कैसे समझाऊँ, चलो मैं एक आगे वाली पिक्चर में बताता हूँ कैसे होता है। कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो इसमें यहाँ देखो, ये ऊपर वाला जो है यहाँ पॉलीथीन या ग्लास की कवरिंग होती है, ऊपर से ऊपर से पौधे दिखाई देते हैं। जैसे green house इफेक्ट रहता है ना, सेम प्रिंसिपल पे ये भी काम करता है, थोड़ा बहुत ऊपर से टेम्परेचर राइज रहता है। और इसकी ज़्यादातर जो डायरेक्शन है वो भी साउथ ईस्ट डायरेक्शन में रखा जाता है, ये वाली साइड कि सीधी धूप इसके ऊपर पड़े। नीचे क्या बनाया जाता है, यहाँ पे मिट्टी डाली जाती है। पहले इसका मैं नीचे से स्टार्ट करता हूँ, चलो।
तो यहाँ बीच में जो जगह है जहाँ अपने नेट लगाई है, एक नेट मतलब एक जाली लगा दी है, दो भाग डिवाइड कर दिए हैं, एक ऊपर एक नीचे। ऊपर वाले भाग में आपने मिट्टी डाल दी, जहाँ रूटिंग मीडिया डाल दिया जिसमें अपने को पौधे लगाने हैं, यहाँ पौधे लगाए, ठीक है। और नीचे वाली जो भाग है वहाँ पे अपने जहाँ तो गोबर की खाद डाल दी, जो जनरली नर्सरी वाले करते हैं वो बता रहा हूँ, ठीक है। गोबर की खाद डाल दी, गोबर डाल दिया, कच्चा गोबर डाल दिया, गोबर की खाद नहीं, गोबर, कच्चा गोबर डाल दिया, जिसके कारण हीट पैदा होगी, गर्मी पैदा होगी, और जहाँ जो मिट्टी है इसको गर्म रखेगी ये, ठीक है, हीट के कारण। और कुछ जगहों पे क्या करते हैं, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आधुनिक तरीके से बनाए जाते हैं, वहाँ इन इस जगह खाली जगह पे, ये कह लो कि ये खाली जगह है, एक डिब्बा है खाली, नीचे प्लेटफॉर्म खाली है, वहाँ पे जो हीटर की रॉड होती हैं, कुछ ऐसी रॉड लगा दी जाती हैं जो गर्म होती हैं, ठीक है। जहाँ फिर यहाँ पे पानी वाली पाइप्स लगा दी जाती हैं, गर्म पानी की पाइपें लगा दी जाती हैं, जिसमें पानी, गर्म पानी बहता रहता है हमेशा, जहाँ भरा रहता है, ये कह लो कि वो नीचे से गर्म रहती हैं और जो हॉट बेड को उसकी गर्मी, जो नीचे मिट्टी है इसको गर्मी मिलती रहती है उसकी, ठीक है। मतलब यहाँ तैयार किया जाता है। कुछ स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होती है देखने में, ठीक है, और कुछ ऐसी भी हो सकती है। Cold Frame और हॉट बेड में ज़्यादा अंतर नहीं है। चलो नेक्स्ट चलते हैं, Cold Frame. Cold Frame क्या होते हैं? सेम हॉट बेड जैसे ही होते हैं, कोई ख़ास अंतर नहीं है। इनको ज़्यादातर हल्के जो मटेरियल्स होते हैं, जैसे लोहा, हल्का लोहा है, या फिर प्ला मिट सॉरी लकड़ी है, उससे बनाया जाता है। और इनका काम क्या होता है, पर ये मत ध्यान, ये ध्यान देना, वो हॉट बेड थी, ये सोच रहे हो कि वो गर्म रहती थी, ये Cold Frame है तो ये ठंडे रहते होंगे। Cold Frame और हॉट बेड में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम फंक्शन दोनों का सेम ही रहता है। Cold Frame क्या करता है कि जो ठंड होती है उससे बचाता है, मतलब गर्मी ही पैदा करता है अंदर, ठीक है। और इसका मेन प्रिंसिपल आपका green house वाला है, उसका तो थोड़ा था, नीचे से भी अपने गर्मी दे रहे थे, पर इसमें पूरा का पूरा प्रिंसिपल सेम रहता है green house वाला। तो इसमें करते क्या है, सेम स्ट्रक्चर जैसे आपने पीछे वाली पिक्चर में देखी थी, चलो मैं आगे वाली पिक्चर ही ले लेता हूँ। इसमें क्या होता है कि यहाँ एक फ्रेम बना हुआ रहता है सेम, ठीक है। नीचे इसके सिंपल रूटिंग मीडिया डाल दिया आपने, ठीक है, पौधे लगा दिए। ऊपर से इसको प्लास्टिक का बनाया जाता है, ये कह लो कि जहाँ तो कांच का ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर, जहाँ वही प्लास्टिक शीट लगा दी जाती है, ठीक है, बनाने के लिए। तो जिसके कारण जो बाहर का तापमान है, जो बाहर की धूप है सीधी इसके ऊपर पड़ती है, जिसके कारण अंदर का तापमान राइज हो जाता है, अंदर का तापमान बढ़ जाता है और अंदर गर्मी बनी रहती है, ठीक। और ये ज़्यादातर दो प्रकार के होते हैं, एक तो टेम्परेरी और दूसरा परमानेंट।
टेम्परेरी जहाँ लकड़ी से बनाए जाते हैं, मतलब एक आध सीजन में अंदर चलते हैं उसके बाद वो गल जाते हैं स्ट्रक्चर, और उसका जो ढक्कन होता है वो भी पॉलीथीन शीट से बनाया जाता है। परमानेंट ये ज़्यादातर कंक्रीट या फिर मेटल से बने हुए होते हैं, धातु के बने रहते हैं, और इनका ढक्कन भी कांच का बनाया जाता है कि ये लंबे टाइम तक चल सके। ठीक है, इनका जो Cold Frame है ये ज़्यादातर जो तेज़ हवा बह रही होती है, जहाँ आप कह लो कि हैवी रेन है, बरसात है, बहुत ज़्यादा बरसात आ रही है, जहाँ ठंडी हवा है, उससे बचाने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। ऐसी स्ट्रक्चर्स बनाई जाती है। इनका साइज़ टू इंटू वन मीटर रखा जाता है। ठीक है, टू मीटर लंबाई हो गई, चौड़ाई एक मीटर, ऊंचाई आप जितनी भी रखो, साठ सेंटीमीटर रखी है तो दस से पंद्रह सेंटीमीटर कम रखी जाती है एक साइड से, जिससे कि ये सीधा सूरज की रोशनी की साइड हो जाए, डायरेक्शन के अंदर झुका रहे उस साइड। ठीक है, जिससे सीधी इसके ऊपर लाइट पड़े। और इसकी भी डायरेक्शन सेम Cold Frame की तरह है, हॉट बेड की तरह साउथ ईस्ट रखी जाती है। ठीक है, पूरब से दक्षिण की साइड रखा जाता है कि पूरी की पूरी धूप इसके ऊपर पड़े। और जैसे ही इसका तापमान अंदर का राइज हो जाता है, कई बार क्या होता है कि तापमान बहुत ज़्यादा हो जाता है सूरज की रोशनी के कारण अंदर पौधों को, तो उस समय इसके ढक्कन खोल दिए जाते हैं जिससे कि अंदर का तापमान कम हो जाए। ठीक, इसमें कोई अलग से हीटिंग के लिए कुछ मैटर नहीं डाला जाता, बस पॉलीथीन की जो ऊपर वाली कवरिंग या ग्लास की कवरिंग है उसके कारण ही इसके अंदर का तापमान राइज होता है। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं वापस से इसके बारे में आपको बताऊंगा, इन आधे इसके अंदर जो भी टॉपिक है। ठीक है, नहीं तो व्हाट्सएप नंबर है ही मेरा। ठीक है, थैंक यू।